दोस्तों नमस्कार, आज हम लोग फिर एक नए टॉपिक पे चर्चा करेंगे और टॉपिक वही अपना जो फार्मिंग से संबंधित, जो बाहर जो लोग बाग बकरियां लेके जाते हैं ग्रेजिंग पे, जिन लोगों की बकरियां जाती हैं उनमें कई बार ये प्रॉब्लम पाई जाती है कि कोई जंगली जो डॉग है वो कई बार एनिमल्स को बाइट कर जाता है। तो उसमें अक्सर पूछा जाता है कि जो बाइट हुई वो क्या, जो प्रत्येक जो बाइट थी क्या वो रेबी रेबीज से ग्रसित होगी। तो ऐसे में ये सवाल रहते हैं कई बार। तो हम लोग अभी इन्हीं चीज़ों के जवाब देते हैं आपको कि हर बाइट रेबीज नहीं करती। उसमें सबसे पहले तो आप ये आइडेंटिफाई करें कि क्या जो डॉग्स था या जो भी जिस एनिमल ने बाइट की है क्या वो रियल में रेबिड था। तो आप एक ज़रा सा आइडिया आप ये ले सकते हैं कि जब भी जो डॉग्स होते हैं और वो रेबीज से ग्रसित होते हैं तो ऐसा जो डॉग है वो अकेला रहता है। आप देखेंगे कि वो ग्रुप में नहीं होगा। तो ऐसे में अगर सिंगल डॉग बाइट है तो वहाँ थोड़ा सा संदेह रहता है कि हो सकता है ये रेबिड डॉग हो। तो इसमें जो पहला जो प्राथमिक उपचार अपने स्तर की जो होती है चीज़ें, वो ये होता है कि आप जैसे जनरली देखा गया है फील्ड में ये देखने के लिए मिलता है कि लोग बाग उसमें ये नमक मिर्च वगैरह उस घाव पर लगा देते हैं। तो आप ऐसा नहीं करें। उसमें सबसे बढ़िया है कि आप जो जो भी आपके पास साबुन है उस से अच्छी तरह उस घाव को साफ करें, अच्छी तरह साबुन लगा के दो तीन बार आप अच्छे से उसमें साबुन लगा दे और साथ में जो भी जैसे पोविडीन आयोडीन होता है, इसके अलावा डिटोल वगैरह है, इसके अलावा जो पोटेशियम परमैंगनेट है, ऐसे जो भी आपके पास प्राथमिक स्तर पर जो चीज़ें हैं तो आप एक बार वो चीज़ें लोकली आप अप्लाई कर ले। इसके अलावा वैक्सीन की जो बात हुई तो उसमें ये है कि अब आप ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाए कि डॉग रेबिड था या नहीं था। तो एक तो ये करीबन करीबन नब्बे परसेंट आप मान के चले कि जो भी सलाइवेशन होता है होता है जानवर का उसी से होता है। तो अगर रियल में एनिमल्स रेबिड है और उसने बाइट किया है तो चांस बढ़ जाएंगे, और उसने बॉडी के किस हिस्से पे बाइट किया है ये भी डिपेंड करता है। और अपन टेक्निकल बात करें तो रेबीज़ ये रेबडो वायरस है इसके लिए कारक, और इंक्यूबेशन इसका पीरियड करीबन सात से चौदह दिन के आसपास देखा गया है जानवर रेबिड होने में। तो वैक्सीन आप प्रिवेंशन के हिसाब से आप जो इसके जो शॉट है आप जीरो डे पे, तीसरे डे पे और सेवन डे पे ये वैक्सीन आप कर ले। ये, ये तीन शॉट आप जो रक्षा रब के नाम से आता है, वन एम एल का होता है और ये सब कट लगती है। तो अगर आप कर लेते हैं तो बेहतर है, वरना किसी चिकित्सक को बुला के आप ये करवा सकते हैं। और सात दिन के बाद में जो अगला शॉट होगा वो चौदह दिन पे आएगा, तो आपको ये अंतराल मिल जाएगा। इस अंतराल में आइडेंटिटी हो जाएगी जानवर की। और अगर आइडेंटिटी नहीं होती है तो आप उसके बाद सात दिन के बाद में जो चौदहवें दिन की डोज है वो भी लगाए, उसके बाद अट्ठाईस दिन और उसके बाद नब्बे दिन। ऐसे में रेबीज़ के ये छः टीके लगते हैं। और तो आप ये वैक्सीन करवाए। और ज़रा मैं आपको ये और बता दूं कि ये जीरो, तीन, सात, चौदह, अट्ठाईस और नब्बे इन दिनों पे ये वैक्सीन लगाई जाती है। तो जीरो डे जिस दिन उस डॉग ने बाइट की है उस हिसाब से आप चौबीस घंटे में पहली डोज लगवा दें और ऐसा आप करें। धन्यवाद।